दोस्तों न्यूजिलेंड के खिलाब दूसरे T20 मुकाबले में मैदान पर आया सरे सायर का तूफान सरे सायर ने न्यूजिलेंड के गेदवाजों के परकच्छे से उड़ा कर रख दिये और मैज इतनी गेदों में ठोक डाले 98 में रन आखिर कर गाई साब भी देखना चाहते हैं सरे सायर की बेंकर बलेबाजी का पूरा वीडियो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करें बलाएकन दबाईए हौल नोटिपिकेशन पर क्लिक करना बिलकुल ना उले दोस्तो बारत और नुजलेंड के बीच में पहला T20 मुकाबला बैलेंटन के मैदान पर भारतिय समय नुसार 12 बजे से खेला जाने वाला था मगर दोस्तो इस मुकाबले को बारिस के कारण कैंसल करना पड़ा जबकि दोस्तो दूसरे T20 मुकाबले में हर्दिक पान्या ने टोस जीत कर बॉलिंग करने का पैसला किया जबकि न्यूजलेंड की टीम ने पहले भल्लेवाजी करते हुए 170 रन इसकोर बोर पर लगाए 5 मिकेट खोने के बाद जिसमें सबसे आदा फिन एलन ने 80 रन की तूफानी पारी खेली तो वह इंटरेल में चलने 50 रन का योगदान दिया जबकि भारतिय टीम की ओर से गेंदवाजी कराते हुए हार्दिक पांड्या और अर्सदीब सिंग ने दो दिपकेट चटकाई मगर दोस्तो इस लक्षे का पीछा करने के लिए भारतिय टीम जब मैधन पर आई तो भारतिय टीम की शुरुआत काफी खराब रही क्योंकि दोस्तो सोमन गिल, ईसन, किसन और रिसा पन्त यानि तीनों खिलाडियों को तिन साउदी ने परवेलियन का रास्ता दिखा दिया अलाकि चौते नमर पर बल्लेबाजी करते हुए सूर्य कुमार यादा भी 32 रन बना कर आउट होगे उसके बाद दोस्तो भारतिया टीम का मोर्चा समाला सिरेज सायर ने जबकि सिरेज सायर ने सभी न्यूजिलेंड के गेंदवाजों के परकच्छे से वड़ा कर रख दिये और मात्र तेज गेंदों का सामना करने के बाद 97 में रन की 20 पोटक पारी खिल लाली जिसमें 11 छटके और 2 चौके भी सामिल थे और इस तरीके से 100% हारा हुआ मोकाबला सिरेज सायर ने अकेले दंपर भारतिया टीम के लिए जिता दिया दोस्तों ये तो एक प्रैक्टिस मोकाबला था वैसे गाईस आप नीचे कॉमेंट बोक्स में बताना कि दूसरे टीटवांटी मोकाबले को कौन सी टीम जीतेगी